सुनते हैं रामनवमी महात्म्य। भगवान के अवतार सदा अधर्म के विनाश और धर्म की स्थापना के लिए साधुता की वृद्धि और दुष्कृतों का विनाश, इन दो उद्देश्यों को लेकर होता है। जब भी जो भी अवतारी देवदूत इस धरती पर आए हैं, तब उन्होंने बढ़ी हुई असुरता को निरस्त किया और डगमगाते हुए देवत्व का संतुलन संभाला है, जिनके भीतर इन दो प्रयासों के लिए तीव्र उत्कंठा जग रही हो, जिनका कर्तव्य इन दिशा में जितना प्रखर हो रहा हो, समझना चाहिए उनके अंतःकरण में भगवान की उतनी ही ज्योति जगमगा रही है। अवतारी देवदूतों का जन्म जयंती मनाने का भी प्रधान उद्देश्य यही है कि उन्हें जो कार्य अत्यधिक प्रिय हैं, जिसके लिए वे देह धारण करते हैं और कष्ट सहते हैं, उनका अनुकरण अनुगमन हम भी करें। यूं तो अवतार 24 अथवा 10 हुए हैं, पर उनमें प्रधानता भगवान राम और कृष्ण को दी जाती है। इन्हीं की कथा गाथाएं विश्वविख्यात हैं। रामलीला कृष्ण लीला भी इन्हीं की ही होती है। देव मंदिरों में इन्हीं की प्रतिमाएं हैं। अन्य अवतारों की भी चर्चा होती रहती है, प्रतिष्ठा है, पर इतनी नहीं जितनी इन दो की। कारण कि इन दो का अवतरण शिक्षण व विशेषताओं से भरा पड़ा है, जिनकी मानव जीवन को समुन्नत विकसित बनाने के लिए अत्यधिक आवश्यकता है। मर्यादाओं का पालन, कर्तव्य पर अविचल निष्ठा, व्यवहार में सौम्यता और अनीति के विरुद्ध प्रबल संघर्ष, ये चारों ही लक्ष्य ऐसे हैं जिन्हें रामचरित के कथा प्रसंगों में पग पर पर पाया जा सकता है। जन्म से लेकर लीला समापन तक के सभी प्रसंगों में उत्कृष्ट आदर्शवादिता ही भगवान राम चरितार्थ करते रहे। चारों भाई गेंद खेलते हैं। छोटे भाई भरत को विजयी सिद्ध करने और प्रसन्न करने के लिए राम हारने का अभिनय करते हैं। अपनी हेटी भी होती हो पर छोटों को से मिलता हो तो अपनी बात को भुला ही दिया जाना चाहिए। बचपन में ही महर्षि विश्वामित्र यज्ञ की रक्षा के लिए उन्हें मांगने आए तो प्राण हथेली पर रख खुशी खुशी तपोवन चले जाते हैं। लाभ तो विश्वामित्र का और यज्ञ की रक्षा में अपने प्राणों का संकट वे इस तरह नहीं सोचते, बल्कि शुभ कार्य कहीं भी किया जा रहा हो, कोई भी कर रहा हो, उसमें भरपूर सहयोग करना आवश्यक है। वे प्राणों तक का खतरा उठाकर ऋषि की पूरी सहायता करते हैं। किशोर होते हुए भी महाबलिष्ठ असुरों से जूझते और लड़ते हैं।
विमाता कैकेयी वनवास देना चाहती हैं। विमाता को भी माता से बढ़कर उन्होंने माना और माता की प्रसन्नता के लिए वनवास स्वीकार किया। अधिकार त्यागा और कर्तव्य निभाने चल दिए। पिता वचन तोड़ना चाहते हैं, कैकेयी को दिए वचन पूरा करने में आगे पीछे सोचते रहते हैं। राम उनकी गुत्थी सुलझाते हैं। स्वजन संबंधियों का व्यक्तिगत मोह छोटा और सज्जनों के वचन रखना, उनकी प्रामाणिकता का बना रहना महान बताते हैं। वनगमन स्वीकार करके उन्होंने पिता को अपनी प्रामाणिकता अक्षुण्ण बनाए रखने तथा वचन पालन का अवसर प्रदान किया। चित्रकूट में भरत मिलते हैं। वे वापस चलने का अनुरोध करते हैं, राज्य सुख भोगने के लिए कहते हैं। राम अपने भाई को राजा और स्वयं तपस्वी बने रहने में अपनी प्रसन्नता व्यक्त करते हैं। सुविधाओं से भरे जीवन की अपेक्षा परमार्थ प्रयोजन के लिए कष्ट कठिनाई सहन करना श्रेयस्कर मानते हैं। वे सुविधाओं के लाभ को स्वीकार करने से इनकार कर देते हैं। हारे हुए दुर्बल शरीर का न्याय के अनुसार समर्थन करते हुए प्रचंड बलशाली से जूझते हैं। स्वावलंबन का जीवन जीकर निस्वार्थ भाव से छात्र और ऋषियों का नित्य मार्ग साफ करने वाली सबरी की भक्ति को तथाकथित योगी तपस्वियों से बढ़ चढ़कर ठहराते हैं और उसका अभिवादन करने उसके घर पहुंचते हैं। जन्म जाति के आधार पर ऊंच नीच की अवांछनीय मूर्ता पर पाद प्रहार करते हैं और सबरी के जूठे बेर खाते हैं। पड़खा के रूप और वैभव भरे प्रस्ताव को अस्वीकार करके एक पत्नी व्रत की प्रबल निष्ठा का परिचय देते हैं। असुरता के आतंक से लड़ने में जब समझदार मनुष्य अपनी प्रत्यक्ष हानि देखते साथ नहीं देते तो नासमझ कहे जाने वाले पिछड़े वर्ग के बानरों की सेना गठित करते हैं और संसार को बताते हैं कि पाप बाहर से कितना ही बड़ा और बलवान क्यों न दिखता हो, भीतर से अत्यंत दुर्बल होता है और यदि उसके विरुद्ध मनस्वी लोग उठ खड़े हो तो असुरता की बालुका निर्मित दीवार ढहने में देर नहीं लगती। अनेक वरदानों से शक्ति संपन्न रावण जब मारा गया और उसके शरीर में अनेक बाण व्रण पाए गए तो राम ने यही कहा, मेरा बाण तो एक ही लगा है, बाकी घाव तो उसके कुकर्मों के हैं जो अपने आप ही फूटे हैं। अपनी विजय का रहस्य भी उन्होंने धर्म रथ पर आरूढ़ होना बताया। न्याय, नीति और सत्य में हजार हाथी के बराबर बल होता है। वह साधन रहित होते हुए भी अंततः विजयी होकर ही रहता है।
प्रजा की प्रसन्नता के लिए अपनी पत्नी को वनवास भेजना, यज्ञ के अवसर पर पत्नी की आवश्यकता बताए जाने पर भी एक पत्नी के होते हुए दूसरे विवाह की बात स्वीकार न करना, वृद्धावस्था में तप साधना करने के लिए वानप्रस्थ, संन्यास परंपराओं को स्वीकार करना जैसे अनेकों प्रसंग ऐसे हैं जिनका घटनात्मक वर्णन हजार प्रवचनों से बढ़कर है। भगवान राम ने जीवन के आदर्शों को जीभ से नहीं कहा, वरन अपने आचरण द्वारा लोगों के सामने रखा। भगवान राम के अन्य साथी, सहयोगी, मित्र, स्वजन भी ऐसे ही सच्चे चरित्र वाले हैं। उन्होंने सामयिक लाभ उठाने के लिए खोटे लोगों का न तो समर्थन किया और न उन्हें साथ लिया। लक्ष्मण ने अनन्य सेवक की तरह भाई का साथ दिया। वनवास उन्हें नहीं मिला तो भी साथ रहे। उनकी पत्नी उर्मिला और माता सुमित्रा ने उन्हें उस आदर्श की स्थापना से रोका नहीं, वरन अपने मोह पर नियंत्रण करके उन्हें और उल्टा प्रोत्साहित किया। भरत ने भाई की राजगद्दी न लेने पर उनकी पादुकाओं को सिंहासन पर रखा और स्वयं भाई जैसा तपस्वी जीवन बिताते हुए राजकाज चलाते रहे। केवट ने उन्हें गंगा पार उतारा। निषाद राज को जब यह आशंका हुई कि भरत सेना लेकर राम को मारने जा रहे हैं, तब उसने निश्चय किया कि सारी नाव डुबो दी जाए और जीवित रहते भरत के आक्रमण को सफल न होने दिया जाए। पीछे आशंका निर्मूल सिद्ध हुई और खुशी खुशी राम भरत की भेंट में उसने सहायता दी। यह दूसरी बात थी। अपने प्राण देकर भी अन्याय से लड़ने का निश्चय करना निषाद राज की महानता का परिचायक है। राम के ऐसे ही मित्र और सहयोगी थे। बूढ़ा जटायु रावण से जूझ पड़ा, जीवित रहते किसी की बहू बेटी का अपमान न होने दूंगा। उसने प्राण गंवा दिए, पर बलवान आताताई से पराभूत नहीं हुआ। रीछ वानरों का त्याग बलिदान देखते ही यहाँ तक कि एक गिलहरी बालों में धूल भरकर समुद्र पर बिखेरने लगी ताकि समुद्र उथला हो जाए और अनीति से जूझने वाले वानरों को सफलता मिले। विभीषण ने सुविधाएं छोड़ी, कुटुंब रिश्ते का पक्षपात छोड़ त्रास सहा, किंतु न्याय का समर्थन करने के लिए राम के साथ रहा। जो स्वयं श्रेष्ठ होता है उसे श्रेष्ठ ही मानते हैं और वे ही उनके सहयोगी बनते हैं। इस प्रकार के घटनाक्रम और उनके प्रसंगों पर कहे हुए उनके वचन ऐसे हैं जिनमें नीति, धर्म, सदाचार, संयम, परमार्थ, उदारता, अध्यात्म कूट कूट कर भरा है। रामनवमी के अवसर पर भगवान राम का जन्मदिन मनाते हुए ऐसे ही घटनाक्रम और प्रसंग सुनाए जाएं ताकि जनसाधारण को राम भक्ति के रूप में उनके अनुगमन की प्रेरणा मिले। रामनवमी के छह दिन बाद चैत्र सुदी पूर्णिमा को हनुमान जयंती होती है। उनकी चर्चा भी राम के अनन्य सेवकों के रूप में की जा सकती है। भजन पूजन भले ही हनुमान जी न करते हो, पर उनने अपना शरीर और मन सर्वतोभावेन राम काज के लिए समर्पित किया और समुद्र लांघना, लंका दहन, पर्वत उठा लेने जैसे कठिन से कठिन कार्य करने को तत्पर रहे। अपनी सुविधा को भूल गए। न विवाह, न बच्चे, न नौकरी, न कोठी, न बंगला, अपने आप को विस्मरण करके ही कोई व्यक्ति भगवान का कार्य कर सकता है और भक्त की कसौटी पर खरा सिद्ध हो सकता है। इसकी जीवन शिक्षा हनुमान के चरित्र से मिलती है। रामनवमी ऐसे ही संदेशों और प्रेरणाओं से भरी हुई है। लोगों को यही समझाया जाना चाहिए कि भगवान राम के प्रति सच्ची श्रद्धा रखने के लिए उन्हें उनके संदेश हृदयंगम करने पड़ेंगे और अपने क्रियाकलाप बदलने पड़ेंगे। मात्र तिलक लगाने, आरती उतारने और राम नाम रटने से ही भक्ति का प्रयोजन पूरा न हो सकेगा। धन्यवाद। कर्मकांड भास्कर, लेखक पंडित sriram sharma acharya जी, पृष्ठ संख्या 321 से 324 तक।